वेलकुम तो सिया इंटरनाश्चनल श्कूल ऑन्लाइन क्लासे सुवरी श्टुट रिखियो जेए इदा थेलिए टेकव यह सेल बना क्लास कों सेखिया की क्लास फॉर्स्ट सब्जिक कुन सा परनी जा रहे हैं मैं कुन सा सब्जेक्ट यह एवियस बेटा वर्क स्टाट करने से पहले बहुत जो रही बार जो मैं आपको डेली सिखाते हैं क्या सिखाते हैं क्या करना है डेली मास लगा कर लखना है हैं वोश करना है बार बार हैं सानिटाइ आपने आपको प्रोटेक्ट करने के लिए याने बचाने के लिए दॉस्ट और किससे है जिसके से हीट कोल्ड रेंग एंड डॉस्ट थीव्ज वाइड एनिमल इन से सबसे बचने के लिए हमें घर की जरूत होती है हम नहीं यह देखा था आज हम क्या देखेंगे टाइपस ऑफ हाउसे क्या टाइपस ऑफ हाउसे ओके चलो स्टार्ट करते हैं टाइप ऑफ हाउसे सबी बच्चे इविएस की भुक निकालेंगे पेज में मां 33 ओपन करेंगे क्या है पेटा मैं में लीडिंग कर नहीं है आप सभी फिंगर किये टाइपस ऑफ हाउसेस टाइपस मेंगे इंगने घरों की प्रकार बैटा घरों के प्रकार कितने होते हैं घरों के दो प्रकार होते हैं, एक होता है कच्छा हाउस और दूसरा होता है पक्का हाउस, कच्छा, कच्छा यानि नाम से ही हमें पता चला कच्छा, और पक्का मतलब पक्का घर, कच्छा घर और पक्का घर, कितने प्रकार होते हैं, दो, कौन कौन से कच्छा और पक्का, कच्छा घर और पक्काधर याने कच्छा हाउस एंड पक्काऊस ठीक है कितने प्रकार होते हैं दो चलो देखते हैं हम इसके बारे में There are two types of houses कच्चा house and पक्का house अब टर्न कीजिए page page number 34 क्या है बिटा, सबसे पहले हम देखें कच्चे house के बारे में किसके बारे में? कच्चे house के बारे में कच्चा house यानि क्या बिटा, कैसे बनता है? अब ये देखते हैं A house house means घर, एक घर made, made means बनाया M-A-D, made, made means बनाया बनाया of mud, mud means मिट्टी mud, mud means मिट्टी, सबी बच्चों ने बिटा हिंदी लिखनी है मैं आप जहाँ जहाँ हिंदी लिख वाए mud, mud means मिट्टी, straw, straw means सुखी खास S-T-R-A-W Straw, straw means सुखी खास सुखी खास and wood, wood means लकडी tableau, double O-D, wood means लकडी एक घर जो की बनता है किससे? mud याने मिट्टी straw याने सुखी खास wood याने लकडी एक चीजों से जो घर बनता है उसे क्या कौनसा घर बोला जाता है? कच्चा हाउस कौनसा घर बोला जाता है? कच्चा हाउस किससे बनता है? mud, straw and wood ठीके? is called a कच्चा हाउस यह कच्चा हाउस कहलाता है कच्चा हाउस is generally found in village generally means अक्सर अंडरलाइन करेंगे G-E-N-E-R-A-L-L-Y generally याने अक्सर अक्सर यह घर कहां पाया जाता है? found means मिलना F-O-U-N-D found found means मिलना यह कहां मिलता है? कहां मिलता है? village village means गाउं V-I-L-A-G-E village village means गाउं अक्सर ये जो घर — यह कहां मिलते है? गाउं में मिलते है जाउं मैं अब हम देखेंगे हम लिए कच्छे घर के इसके भाए कच्छे घर के बारे में देख लिए अब हम देखेंगा पक्क्य घर पकक्य गर पक्य बनता है? ठीक है और पक्का घर क्यों पोलते हैं उसको A house याने एक घर Made, made means बनाया जाता है Of bricks, bricks means इटो से B-R B-R I-C-K-S Bricks means इटो किस से बनाया जाता है इटो से बनाया जाता है Cement, cement आपको पतावगा आपके घर बनाने के लिए जो cement आता है जिससे की घर कैसा होता है मजबूत, इटो को जात में वो लगाया जाता है और मजबूत ही आती है Next क्या है, steel जो दर्वादे खड़िया बनती है उसमें क्या लगती है, steel लगती है And wood, wood means लकडी Wood means लकडी यह जो मकान बनता है इन मटीरियल को लेकर जो मकान बनता है वो कौन सा मकान क्यलाता है पकका हूस क्या क्या ख़लाता है पकका हूस क्यों पकका अगर क्यलाता है क्योंकि जो सीमेंट है ब्रिक्स है और steel है और wood है इन सब को मिला कर कैसा घर बनता है एक मजबूत घर बनता है यह पकका घर बनता है ठीके अब पकका हूस जनरली जनरली मेंस अक्सर फाउंड इन सिटीज सिटीज मींस सिटीज मींस शेहरों में पाये जाते हैं नावडे नावडे मतला आजकल नावडे अंडरलाइन करो नावडे यानि आजकल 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 बेटा यह जो खार है अपका हाउस अपका हाउस कैन आलसो बी सीन इन विलेज अब यह जो पक्के घर है यह village में scene means देखा जाता है कहां village में याने गाओं में भी ऐसे पक्के घर देखे जाते हैं बेटा आप देखे आपकी book में यह कच्चा house है और यह पक्का house है दोनों की आपको picture दी गई है ठीके आपने बेटा इस page की बहुत अच्छे से reading करनी है आज मामने आपको क्या सिखाया कच्चे house और पक्के house के बारे में सिखाया ओके बेटा तो आपने इसकी बहुत अच्छे से reading करनी है ओके और आपने हिंदी भी लिखनी है थैंक यू, have a nice day बाब बेटा, take care